सब्सक्राइब करें आसानEnglish चैनल को इंग्लिश के सारे टॉपिक्स को बेहद ही आसान तरीके से सीखने के लिए। आज के इस टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे संज्ञा और इसके भेद, Noun and its kinds.
Noun, संज्ञा। A noun is the name of a person, animal, place, thing, idea or quality. Noun किसी व्यक्ति, जानवर, स्थान, वस्तु, विचार या विचारधारा या गुण को कहते हैं। मतलब दुनिया में जितने भी चीज़ हैं उनका कुछ ना कुछ नाम होता है, इन्हें संज्ञा कहते हैं, इसे ही Noun कहा जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे सोहन एक नाम है इंसान का, कैट एक नाम है किसी जानवर का, दिल्ली एक नाम है किसी जगह का, टेबल एक नाम है किसी वस्तु का, नेशनलिज्म एक विचारधारा है, विचार का नाम है, ऑनेस्टी ईमानदारी एक गुण है, गुण का नाम है, लव एहसास है, फीलिंग का नाम है। तो देखिए कहीं ना कहीं जितने भी वर्ड्स मैंने अभी बताए ये किसी न किसी चीज़ का नाम है, चाहे वो पर्सन का नाम होगा, एनिमल्स का नाम होगा, प्लेस का नाम होगा, किसी जगह का नाम होगा, कोई वस्तु का नाम होगा, या विचार होगा, किसी टाइप का विचारधारा होगा, या फिर क्वालिटी होगा, गुण होगा, या अवस्था होगा, कुछ ना कुछ होगा इसमें से। और इन सभी में से किसी न किसी चीज़ का नाम होगा और उन्हें ही हम संज्ञा या Noun कहते हैं। आगे हम लोग देखेंगे काइंड्स ऑफ Noun, संज्ञा के भेद, जिसमें से हम लोग पढ़ेंगे कॉमन Noun, जातिवाचक संज्ञा, प्रॉपर Noun, व्यक्तिवाचक संज्ञा, एब्स्ट्रैक्ट Noun, भाववाचक संज्ञा, कलेक्टिव Noun, समूहवाचक संज्ञा और मटेरियल Noun, द्रव्यवाचक संज्ञा। सारे भेद को एक एक करके डिटेल में स्टडी करेंगे। और हाँ, आप वीडियो को पूरे एंड तक देखिए ताकि Noun और इसके काइंड्स के बारे में सारा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो सके। ये बेहद ही आसान है, बस आपको वीडियो को पूरा देखना है, तो अच्छे से देखें और समझें। कॉमन Noun, जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा क्या है? A common noun is a name of a person, animal, place or thing in general.
जातिवाचक संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या जानवर के सामान्य नाम को कहते हैं। सामान्य नाम मतलब जब मैं किसी Noun का नाम लूँ तो उसके कैटेगरी में आने वाले पूरे जाति का बोध हो उससे, तो उसी वर्ड को हम लोग कॉमन Noun कहते हैं, जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे बॉय, लड़का, मैंने इसका नाम लिया बॉय का, तो बॉय वर्ड जो मैंने कहा, इससे बॉय के कैटेगरी में जितने भी बॉयज़ के जाति हैं वो सारे बॉय के कैटेगरी में आ गए। जैसे मैंने कहा क्रिकेटर, क्रिकेटर मैंने कहा तो जितने भी क्रिकेटर हैं क्रिकेटर के जाति में आ गए। मैंने कहा डांसर, तो जितने भी डांसर हैं एक डांसर के ग्रुप में आ गए, इसी कास्ट में आ गए। जैसे मैंने कहा हॉर्स, घोड़ा, तो घोड़े के सारे प्रजाति घोड़े के इस ग्रुप में आ गए। डॉग, कैट, कैपिटल, कैपिटल मैंने कहा, कैपिटल राजधानी, जितने भी राजधानी हैं ये कैपिटल के जाति में आ गए। कंट्री, देश, जितने भी देश हैं कंट्री कहेंगे उनको। पार्क, सारे पार्क को इस कैटेगरी में आ गए। बुक, सारे बुक इस कैटेगरी में आ गए। हाउस, घर, घर जितने भी घर हैं सभी घर के जाति में आ गए। कार, जितने भी कार हैं सारे कार के जाति में आ गए। तो कहने का मतलब हुआ कि कोई भी वर्ड से अगर उसके पूरे जाति का बोध हो तो वही वर्ड कॉमन Noun कहलाता है, जातिवाचक संज्ञा कहलाता है, मतलब पूरे जाति का बोध होता है। जैसे मैंने आपको बताया था हीरो, तो जितने भी हीरो हैं सारे उस जाति में आ गए। टीचर, जितने भी टीचर हैं टीचर के बिरादरी में आ गए। तो एक तरह का जाति बिरादरी दिखाता है, तो वही वर्ड जो है वो कॉमन Noun कहलाता है। समझिए एक तरह का लीडर है, अपने पूरे जनता के बारे में वो बताता है कि मैं लीडर हूँ और मेरे जैसे सारे मेरे, मेरे जैसे जितने भी मेरे जाति में हैं उनका मैं रिप्रेजेंटेटिव हूँ। तो बॉय जो है एक तरह का रिप्रेजेंटेटिव है, एक तरह का प्रतिनिधि है कि मैं लड़का हूँ और पूरे लड़के जाति का मैं प्रतिनिधित्व कर रहा हूँ। तो एक कहीं ना कहीं एक रिप्रेजेंटेटिव वर्ड है कॉमन Noun, आप ऐसे समझिए। नेक्स्ट, प्रॉपर Noun, व्यक्तिवाचक संज्ञा। A proper noun is the name of a particular person, animal, place or thing. व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी खास व्यक्ति, जानवर, स्थान और वस्तु के नाम को कहते हैं।
यहाँ आपको समझना है कि व्यक्तिवाचक संज्ञा खास नाम को कहा जाता है। व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी पर्टिकुलर नाम को कहते हैं हम लोग, किसी खास नाम को, चाहे वो कोई व्यक्ति हो, जानवर हो, स्थान हो या वस्तु हो, खास नाम हो तो उसे ही हम लोग प्रॉपर Noun कहेंगे। जैसे तन्मय एक खास नाम है, क्योंकि तन्मय जब मैं बोलूं तो ऐसा नहीं है कि सारे बच्चे उठ के आ जाएंगे, नहीं, तन्मय जो होगा वही खड़ा होगा। तो एक खास, मैंने एक खास इंसान को बोला, तो ये खास नाम ही जो है वो प्रॉपर Noun कहलाता है, निश्चित नाम, एक पर्टिकुलर नाम। जैसे मैंने कहा धोनी, तो मैंने जब धोनी कहा तो ऐसा नहीं कि सारे लोग आ जाएंगे, जिसका धोनी नाम होगा वही खास आदमी खड़ा होगा और आएगा। तो धोनी एक खास नाम है, तो खास नाम को ही प्रॉपर Noun हम लोग कहते हैं। जैसे मैंने कहा दिल्ली, दिल्ली एक खास जगह का नाम है। दिल्ली बोलने से तो ये नहीं समझ आता कि सारे शहर ही हो गए, नहीं, Delhi is a particular place, एक खास जगह है, इसीलिए ये पर्टिकुलर वर्ड प्रॉपर Noun कहलाता है। इंडिया एक खास देश है, इसलिए इंडिया भी प्रॉपर Noun है। जैसे मारुति सुजुकी अल्टो, ये एक खास तरह का गाड़ी का नाम है, ऐसा नहीं कि सब गाड़ी इसमें आ गया, मैंने एक खास गाड़ी का नाम लिया, तो मारुति सुजुकी अल्टो एक प्रॉपर Noun है। आइए मैं आपको कॉमन Noun और प्रॉपर Noun को कंपेयर करके बताता हूँ कि क्या डिफरेंस है दोनों में, तो आपको अच्छे से बिल्कुल ये चीज़ समझ आ जाएगा। जैसे मैंने कॉमन Noun में बताया था बॉय, लड़का, जो पूरे लड़के जाति का बोध कराता है, इसीलिए ये कॉमन Noun कहलाया, जातिवाचक संज्ञा, क्योंकि जाति का बोध करा रहा है, कॉमन है। लेकिन मैंने कहा तन्मय, तो तन्मय जो मैंने कहा ये खास लड़का का नाम हुआ। बॉय आम है, तन्मय खास है। डिफरेंस को समझिए, कॉमन Noun आम है, सामान्य नाम, प्रॉपर Noun खास है, निश्चित नाम। बॉय सारे लड़के, तन्मय खास लड़के। क्रिकेटर आम है, सामान्य नाम है, कोई भी क्रिकेटर हो सकता है, बट मैंने कहा धोनी ये खास क्रिकेटर है, इसमें सब नहीं आए। क्रिकेटर सामान्य नाम, धोनी खास नाम, एक खास खिलाड़ी का नाम मैंने बताया इसलिए खास हो गया ये। तो क्रिकेटर कॉमन Noun हुआ, धोनी प्रॉपर Noun हुआ। जैसे मैंने कहा डांसर, सारे डांसर एक में आ गए, इसमें डांसर कॉमन Noun हुआ। बट मैंने कहा माइकल जैक्सन एक खास डांसर का नाम बताया, तो ये खास है इसलिए प्रॉपर Noun हुआ। कैपिटल राजधानी आम है, सारे कैपिटल्स इसमें आते हैं, कोई खास कैपिटल नहीं है। बट मैंने कहा दिल्ली, ये खास नाम हो गया क्योंकि दिल्ली एक खास राजधानी है, एक खास कैपिटल है, इसलिए दिल्ली प्रॉपर Noun हुआ।
कंट्री, कोई भी कंट्री हो सकता है, तो सामान्य नाम है इसलिए कॉमन Noun हुआ। बट मैंने कहा अमेरिका एक ख़ास कंट्री है, इसलिए अमेरिका प्रॉपर Noun हुआ। बुक, कोई भी बुक हो सकता है।
दास कैपिटल एक खास बुक है, प्रॉपर Noun है।
हाउस, घर, सारे घर आ गए इसमें, इसलिए कॉमन Noun है। लेकिन मैं कहूँ मन्नत, शाहरुख खान का घर का नाम है मन्नत, जो इन दिनों काफ़ी चर्चे में है, तो मन्नत एक ख़ास घर हुआ, इसलिए इस घर को प्रॉपर Noun कहेंगे। कार, कोई भी कार हो सकता है, कॉमन है इसलिए कॉमन Noun हुआ। बट मैंने कहा लैम्बोर्गिनी एक ख़ास तरह का कार है, इटालियन स्पोर्ट्स कार का नाम है लैम्बोर्गिनी, काफ़ी एक्सपेंसिव कार होती है, तो ये ख़ास तरह का कार मैंने बताया, तो लैम्बोर्गिनी प्रॉपर Noun हुआ। तो यही है डिफरेंस बेसिकली कॉमन Noun और प्रॉपर Noun में। कॉमन Noun से सारे जाति का बोध होता है, उसमें आने वाले सारे वस्तु, जानवर, व्यक्ति, स्थान आते हैं, लेकिन प्रॉपर Noun में कोई ख़ास व्यक्ति, वस्तु, जानवर या स्थान के नाम आते हैं। हमारा नेक्स्ट Noun है एब्स्ट्रैक्ट Noun, भाववाचक संज्ञा। An abstract noun denotes an idea, quality, state that we cannot touch or see. भाववाचक संज्ञा एक विचार, विचारधारा, गुण या अवस्था को व्यक्त करता है जिसे ना हम छू सकते हैं और ना ही देख सकते हैं। कहने का मतलब है कि एब्स्ट्रैक्ट Noun को देखा नहीं जा सकता, उसे छुआ नहीं जा सकता है, मतलब वो एब्स्ट्रैक्ट है। तो सिंपली वो एक विचारधारा हो सकता है, वो एक गुण हो सकता है, अवस्था हो सकता है, तो उसे ही हम लोग भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे डेमोक्रेसी, लोकतंत्र, ये एक ऐसा चीज़ है जिसे देख नहीं सकते हम लोग, छू नहीं सकते, बल्कि ये एक विचारधारा है। स्लेवरी, गुलामी, ये एक क्या है, अवस्था है जिसे देख नहीं सकते हम लोग, छू नहीं सकते। ब्यूटी, खूबसूरती, सुंदरता, ये भी एक अवस्था है। लव, ये एक गुण है। सिकनेस एक बीमारी है जिसे हम लोग सेंस ऑर्गन से परसीव नहीं कर सकते। चाइल्डहुड, बचपना, ये एक अवस्था है। तो इस तरह के जितने भी एब्स्ट्रैक्ट Noun है वो एब्स्ट्रैक्ट होते हैं। एब्स्ट्रैक्ट मतलब अमूर्त, जिसका कोई मूर्त रूप नहीं है। मूर्त मतलब जिसे देख सकते हैं, छू सकते हैं, लेकिन अमूर्त मतलब जिसे हम देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, वो अदृश्य होता है। तो दैट इज कॉल्ड एब्स्ट्रैक्ट, इसीलिए इसे एब्स्ट्रैक्ट Noun कहा जाता है। नेक्स्ट Noun है कलेक्टिव Noun, समूहवाचक संज्ञा। Collective noun is a group of persons, animals, places और थिंग्स। समूहवाचक संज्ञा व्यक्ति, जानवर, स्थान और वस्तु के समूह को कहते हैं।
एकदम आसान है, जो भी ग्रुप में हो उसे हम लोग कलेक्टिव Noun कहते हैं। ग्रुप हो जो भी, चाहे वो व्यक्ति का ग्रुप हो, चाहे वो जानवर का ग्रुप हो, चाहे वो स्थान का ग्रुप हो, या फिर कोई वस्तु का ग्रुप हो, ग्रुप को ही हम लोग कलेक्टिव Noun कहते हैं। कलेक्ट मतलब आता है इकट्ठा करना। इकट्ठा जब कोई भी चीज़ हो तो उसे एक पर्टिकुलर नाम दिया जाता है उस ग्रुप का, और उसी को कहते हैं कलेक्टिव Noun. जैसे कई सारे सोल्जर्स अगर एक ग्रुप में हैं तो उसे आर्मी कहते हैं। आर्मी उन सारे सोल्जर्स के ग्रुप का एक नाम दिया गया आर्मी, तो आर्मी वर्ड एक कलेक्टिव Noun है। कमेटी, समिति। कमेटी एक ऐसे वर्ड को कहा जाता है जिसमें अध्यक्ष होते हैं, सचिव होते हैं, कोषाध्यक्ष होते हैं, तो लोगों का ग्रुप होता है, तो उन सारे लोगों के ग्रुप को कमेटी कहा गया। क्लास, क्लास किसे कहते हैं? स्टूडेंट्स के ग्रुप। क्लासरूम में सारे स्टूडेंट्स बैठते हैं तो क्लास कहते हैं हम उसको। क्लास में ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स आते हैं। गैंग, गैंग किसे कहते हैं? लुटेरों को ग्रुप को गैंग कहा जाता है। हर्ड, हर्ड किसे कहते हैं? हिरन के ग्रुप को हर्ड कहते हैं। जब सारे हिरन इकट्ठे हों तो उस ग्रुप को हर्ड कहा जाता है। स्कूल, क्या आपको पता है स्कूल क्या है? स्कूल विद्यालय नहीं है, स्कूल डॉल्फिन्स के ग्रुप को कहा जाता है। क्या आपको पहले स्कूल का ये मीनिंग पता था? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो ये सारे वर्ड्स जो समूह का बोध कराता है, इन्हें ही समूहवाचक संज्ञा या कलेक्टिव Noun कहते हैं। मटेरियल Noun, द्रव्यवाचक संज्ञा। Material noun is the name of material और सब्सटेंस। द्रव्यवाचक संज्ञा किसी सामग्री या पदार्थ को कहते हैं। बेहद ही सिंपल है। कोई भी नेचुरल फॉर्म में जो भी मटेरियल या सब्सटेंस है उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। कभी मैनमेड भी होते हैं, जैसे iron, gold, silver, sand, mud, ये सारे नेचुरल फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं हमारे अर्थ पे। लोहा, सोना, चांदी, रेत, ये सारे नेचुरल फॉर्म में हमारे अर्थ में पाए जाते हैं। क्लोथ, शुगर, मिल्क, घी, ये सारे भी मटेरियल हैं जो मैनमेड हैं, इंसानों ने बनाया है इसे। तो ये नेचुरल भी होते हैं और मैनमेड भी होते हैं। इन सारे चीज़ों को मटेरियल Noun कहा जाता है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे।